जय हिंद everyone, so welcome back to awakening classes. बहुत दिनों से डिमांड आ रही थी सर FORESTER के लिए साइंस की क्लासेस जो है वो आप स्टार्ट करें। देखो ये सिर्फ FORESTER के लिए नहीं है, कोई भी एग्जाम आप प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे JKSSB होगा या अदर एग्जाम होगा, ये सीरीज आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगी, खास करके FORESTER वाले स्टूडेंट्स के लिए। इसमें हम क्या करेंगे, देखो पहले हम बायोलॉजी के 100 स्टूडेंट, अ, क्वेश्चंस लाएंगे, इस तरह केमिस्ट्री के एज वेल एज फिजिक्स के 100 क्वेश्चन। देखो यहाँ पर 100 क्वेश्चन सिर्फ एमसीक्यू करवाना मेरा मकसद नहीं है, ये सारे पीवाईक्यूज हैं, पहले तो ये याद कर लेना डिफरेंट एग्जाम्स के, ठीक है। अभी तो FORESTER का एग्जाम हुआ नहीं है तो ये डिफरेंट एग्जाम्स के पीवाईक्यूज हैं। आपने क्या करना है, एक पेन नोटबुक लेके बैठना है, क्योंकि ये सिर्फ पीवाईक्यूज डिस्कस नहीं होंगे, सिर्फ आंसर नहीं बताऊंगा, क्या पता एक दिन सिर्फ 10 ही क्वेश्चन कवर हों, तो इसमें मैं बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करूंगा इन्फॉर्मेशन देने में। जो भी इंपॉर्टेंट एग्जाम रेलिवेंट चीजें होंगी हम साथ साथ कवर करेंगे, और इस वीडियो पे रिस्पॉन्स आपका जिस तरह से आएगा उसी बेसिस में मैं इस सीरीज को कंटिन्यू करूंगा। ये पॉइंट भी आप अपने दिमाग में बिठा लेंगे, ठीक है। सो बिना टाइम वेस्ट के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन ईजी होंगे, अगर कोई ईजी क्वेश्चन है तो ये मत सोचना ये ईजी है ये नहीं आएगा पेपर में, ये आया हुआ है पेपर में, और उसके साथ ये चीज़ है जो मैं एडिशनली आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा वो आपके लिए ज़्यादा रेलिवेंट बन जाएगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन पे मूव करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए। The very first question is who among the following scientist is credited with the discovery of cell. Sir हम सबको पता है कि सेल की डिस्कवरी किसने करी थी, but which was publish in Micrographia. तो ये पॉइंट भी याद कर लेना कि जिसने डिस्कवरी करी थी सेल की और कहां पर पब्लिश हुआ था वो माइक्रोग्राफिया में, तो ये पॉइंट भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो किसने डिस्कवरी करी थी सेल की? रॉबर्ट ब्राउन ने, रॉबर्ट हुक ने, श्लीडेन ने या श्वैन ने। तो किसने डिस्कवरी करी थी बेसिकली सेल की, किसने डिस्कवरी करी थी जो माइक्रोग्राफिया में पब्लिश हुई थी? तो पहले आप खुद ट्राई करो, वेरी सिंपल क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी, रॉबर्ट हुक ने बेसिकली डिस्कवर करा था किसको, सेल को डिस्कवर करा था, ठीक है। अब कहानी यहां से स्टार्ट होती है। क्या कहानी स्टार्ट होती है? सबसे पहली बात, रॉबर्ट हुक ने कब सेल को डिस्कवर करा था? 1665 को, ठीक है। इसने क्या किया, ओक का जो प्लांट होता है ना, ओक प्लांट, ओक प्लांट का एक छिलका बेसिकली इसने लिया, ओक प्लांट के छिलके को इसने लिया, उसको स्टडी करा, वहां से इसने डिस्कवर करा। बट इसने कोई लिविंग सेल डिस्कवर नहीं करा था, ये याद कर लेना। इसने जो सेल डिस्कवर करा था वो डेड सेल था, ठीक है। कौन सा सेल था? Dead cell. अभी बताऊंगा पहला लिविंग सेल किसने डिस्कवर करा था, एग्जाम में पूछता, आपके एनसीईआरटी में भी मेंशन है। तो रॉबर्ट हुक ने 1665 में डिस्कवर करा सेल को, बेसिकली उसने डेड सेल को ही डिस्कवर करा था। ओक प्लांट जो होता है कॉक, उसका छिलके में बेसिकली इसने सेल को डिस्कवर करा। अगर हम अच्छे से बात करें ना, बेसिकली रॉबर्ट हुक ने एक्चुअली जो डिस्कवर करा था ना वो सेल वॉल डिस्कवर करी थी। प्लांट में प्लांट सेल जो होता है ना उसके अंदर हर एक सेल में अंदर न्यूक्लियस होता है, उसके बाहर साइटोप्लाज्म होता है, उसके बाहर एक मेम्ब्रेन होती है जिसको बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। उसके बाद खास करके प्लांट्स में एक वॉल होती है जिसको बोलते हैं सेल वॉल। तो एक्चुअली जो बेसिकली रॉबर्ट हुक ने डिस्कवरी करी थी वो सेल वॉल की करी थी, ठीक है। कितने पॉइंट यहां से समझ आ, अगर ये पॉइंट आप नहीं लिख रहे हो ना तो ये लेक्चर पढ़ने का आपको कोई बेनिफिट नहीं है। तो रॉबर्ट हुक ने 1665 में डिस्कवर करा एक डेड सेल को, उसने एक छिलका लिया कॉक के प्लांट से, मतलब ओक प्लांट से लिया, उसने एक्चुअली डिस्कवर करा था सेल वॉल को, इसलिए हम बोलते हैं कि पहला सेल किसने डिस्कवर करा है, रॉबर्ट हुक ने, और उसकी जो डिस्कवरी है वो कहां पर पब्लिश हुई थी, माइक्रोग्राफी, ठीक है। सर आपने तो बता दिया कि बेसिकली सेल को रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर डेड सेल किया था, तो पहला लिविंग सेल जो है वो किसने डिस्कवर करा था, ये नाम याद कर लेना, एंटोन वैन ल्यूवेनहोक, ल्यूवेनहॉक, ठीक है, ल्यूवेनहॉक इसका नाम था। स्पेलिंग वगैरह देख लें, एंटोन वान ल्यूवेनहॉक जो है इसने 1683 में पहला लिविंग सेल डिस्कवर करा था। क्या डिस्कवर करा था? फर्स्ट लिविंग सेल अगर पूछे किसने डिस्कवर करा था, तो ल्यूवेनहॉक ने पहला लिविंग सेल जो है वो डिस्कवर करा था, ठीक है। इस जो पहला लिविंग सेल इसने डिस्कवर करा था, इसका नाम कई बार एग्जाम में पूछ लेता है। ये एक बेसिकली रॉड शेप्ड बैक्टीरिया था। क्या था? एक बैक्टीरिया था, रॉड शेप्ड बैक्टीरिया था, एक रॉड शेप्ड बैक्टीरिया था जिसका नाम था बैसिलस बैक्टीरिया। क्या नाम था? बैसिलस बैक्टीरिया। तो ये भी याद कर लेना, बेसिकली एक पॉन्ड में इसने इसकी डिस्कवरी करी थी। तो एंटोन वॉन ल्यूवेनहुक ने पहले लिविंग सेल को डिस्कवर करा था जो एक रॉड शेप बैक्टीरिया था और जिसका नाम था बैसिलस बैक्टीरिया, ठीक है, क्लियर है। इसको छोड़ के लोवन हुक ने और क्या क्या डिस्कवर किया, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है। आरबीसी रेड ब्लड सेल्स जो होते हैं ना, उसकी डिस्कवरी भी लोवन हुक ने करी थी, ठीक है, जो जिसमें हीमोग्लोबिन होता है और जो ऑक्सीजन को कैरी करता है। इसकी तरह जो एग होता है वुमेन में, एग जो है उसको भी डिस्कवर इसने करा था। इवन जो स्पर्म की डिस्कवरी है वो भी इसने करी हुई है। तो ये लोवन हुक की कुछ अचीवमेंट्स हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नाम लिखा है रॉबर्ट ब्राउन। रॉबर्ट ब्राउन ने सबसे इंपॉर्टेंट चीज डिस्कवर करी थी न्यूक्लियस को। किसकी डिस्कवरी करी थी? न्यूक्लियस को, जिसको क्या बोलते हैं? Brain of the cell. देखो ये हमारे पास कोई सेल होता है ना, सेल के सबसे सेंटर में क्या होता है? न्यूक्लियस, जहां पर न्यूक्लियस के अंदर ही हमारा जो जेनेटिक मटेरियल होता है, देखिए क्रोमोसोम वगैरह सब न्यूक्लियस के अंदर ही होता है, ठीक है, डीएनए हमारा न्यूक्लियस। इसकी डिस्कवरी जो है वो किसने करी थी? रॉबर्ट ब्राउन ने। ये बाहर होता है साइटोप्लाज्म, ये बाहर मेम्ब्रेन्स होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी और प्लांट्स के केस में सेल वॉल होगी, वो हम देख लेंगे। तो इतना भी याद रखोगे रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की डिस्कवरी करी थी, ठीक है। अब ये जो दो पर्सन है ना, श्लीडेन एंड श्वान, इनके बारे में आपको पता, इन्होंने दी थी सेल थ्योरी। क्या दी थी? सेल थ्योरी, कि बेसिकली सेल कैसे बनते हैं वो सेल थ्योरी में बताया गया था। श्लीडेन और श्वान ने मिलकर दी हुई है सेल थ्योरी। अब यहां पर क्या कंसेप्ट देखो, श्लीडेन जो था ना ये एक बॉटनिस्ट था, बॉटनिस्ट था मतलब प्लांट्स वगैरह की स्टडी करता था, और बेसिकली श्वान जो था ये एक जूलॉजिस्ट था, मतलब एनिमल्स की स्टडी करता था, ठीक है। एक बॉटनिस्ट था, श्लीडेन जो था वो बॉटनिस्ट था और श्वान जो था वो जूलॉजिस्ट था। श्लीडेन पहले क्या कहता है, ये जो बॉटनिस्ट था श्लीडेन, ये कहता है कि जितने भी प्लांट्स हैं वो डिफरेंट तरह के सेल से बने हुए हैं, ठीक है। देखो क्या होता है, इसने यही कहा था कि प्लांट्स जो है डिफरेंट तरह के सेल्स से बने होते हैं, सेल्स बनाते हैं टिश्यू, आपको सिंपली पता है ना, cell is the basic structure and function unit of body. Cell बनाते हैं टिश्यू, टिश्यू से बनते हैं ऑर्गन, ऑर्गन से बनते हैं ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम से बन जाता है ऑर्गेनिज्म। इसी तरह इन्होंने श्लीडेन ने यही कहा था सेल थ्योरी में कि जो बेसिकली प्लांट्स है, प्लांट्स की बात कर रहा था कि प्लांट्स जो है वो डिफरेंट तरह के सेल से बनते हैं जो क्या बनाते हैं, टिश्यू ऑफ द प्लांट. तो ये बोला था श्लीडेन ने, ठीक है। श्वान ने इसी तरह एनिमल्स के लिए बोला, इसने बोला कि जितने भी एनिमल्स हैं वो सारे भी डिफरेंट तरह के सेल से बने हुए हैं, ठीक है। और इसने एक और चीज बोली थी कि जो एनिमल सेल्स हैं उसमें एक लेयर होती है जिसको उसने क्या बोला था, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये भी याद कर लेना, श्वान ने कहा था कि जो सेल्स होते हैं, बेसिकली एनिमल सेल्स की बात कर रहा है, एनिमल सेल में एक लेयर होती है, श्वान ने बोला था, उस लेयर को क्या बोलते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। इसी ने बोला था, इसी ने एक और चीज बोली थी कि सेल वॉल जो है वो किसको यूनिक है, cell wall is unique to plant cells, ठीक है। सर हमें कुछ समझ नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, मैं अभी समझा देता हूँ, सुनो ध्यान से। श्लीडेन और श्वान दो बंदे हैं, एक बेसिकली बॉटनिस्ट है, एक जोलॉजिस्ट है। श्लीडेन बॉटनिस्ट है, वो कहता है कि जितने भी प्लांट्स हैं वो किससे बने हुए हैं, सेल से बने हुए हैं। किससे बने हुए हैं, सेल से, सेल से टिश्यू, टिश्यू से प्लांट। श्वान साहब कहते हैं जितने भी एनिमल्स हैं वो भी सेल से बने हुए हैं, डिफरेंट काइंड्स ऑफ सेल से बने हुए हैं। वो इसके साथ एक और बो-, बात बोलते हैं कि जो एनिमल सेल है उसमें एक बाहर मेम्ब्रेन होती है जो उसको प्रोटेक्ट करती है, उसको बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। एक और चीज इन्होंने बोली कि जो बेसिकली सेल वॉल है वो यूनिक है टू प्लांट सेल, मतलब सेल वॉल एनिमल्स में प्रेजेंट नहीं होती। ये चीज मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। अभी मैंने डायग्राम इंक्लूड नहीं करी, बट नेक्स्ट लेक्चर में डायग्राम इंक्लूड करूंगा, आपको बता दूंगा वहां पर अच्छे से। देखो सपोज करो ये मेरे पास सेल है, एक बार सेल समझो सेल क्या होता है। देखो एनिमल सेल की बात करता हूँ, एनिमल सेल की अगर मैं बात करूँ ना, ये एनिमल सेल है। हर सेल के अंदर सेंटर में एक न्यूक्लियस होता है जिसको रॉबर्ट ब्राउन ने डिस्कवर करता, और ये जो जेली लाइक पोर्शन है इसको बोलते हैं साइटोप्लाज्म, इसमें डिफरेंट सेल ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं, ये अभी देखेंगे क्या क्या। और ये बाहर जो मेम्ब्रेन है ना इसको बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, क्या बोलते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसी के बारे में श्वान बात कर रहे थे। फिर श्वान कहते हैं कि जो प्लांट सेल है बेसिकली उसमें भी न्यूक्लियस होता है सेंटर में, आगे पीछे साइटोप्लाज्म होता है, उसके बाहर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, बट उसके बाहर एक और मेम्ब्रेन होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, सेल वॉल। क्या बोलते हैं, सेल वॉल। और ये जो सेल वॉल है ये यूनिक है सिर्फ किसमें, प्लांट्स में, ये एनिमल सेल में नहीं होती है, ठीक है। I hope Schleiden और श्वान की आपको सेल थ्योरी समझ आ गई। बट इस थ्योरी में ना एक ड्रॉबैक था। क्या ड्रॉबैक था, इसने सेल की फॉर्मेशन के बारे में नहीं बताया, इसने जस्ट ये बोला कि सेल से प्लांट्स बनते हैं, सेल से एनिमल्स बनते हैं। भाई सेल खुद कैसे बनते हैं वो इसने नहीं बताया। उसके रिलेटेड एक क्वेश्चन मैंने डाला हुआ है, इसके बाद वो मैं वहां पर समझाऊंगा, जिसको बोलते हैं मॉडिफाइड सेल थ्योरी। देखो इन डेप्थ पढ़ेंगे, नाइन टेंथ से स्टार्ट करेंगे, इलेवन ट्वेल्थ तक पहुंच जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा, बस आपने कंसंट्रेशन के साथ इन चीजों को पढ़ते जाना है, ठीक है। नेक्स्ट और क्या हम देख सकते हैं, देखो इस थ्योरी की यही ड्रॉबैक हमने देख ली। सेल थ्योरी की ड्रॉबैक क्या है कि इसने ये नहीं बताया कि किस तरह से नए सेल्स बनते हैं, ठीक है। और एक और इसका सेल थ्योरी का ड्रॉबैक है, ये जो सेल थ्योरी है ये वायरस के केस में अप्लाई नहीं होती। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेगा कि सेल थ्योरी वायरसेस में अप्लाई होती है, नहीं। देखो सेल थ्योरी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करती है, वायरस जो है वो नॉन लिविंग और लिविंग के बीच में आते हैं। क्यों? क्योंकि वायरस जब आपको पता है वायरसेस जितने भी, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोरोना वायरस है, जब तक वो आउटर सरफेस में है मतलब बॉडी से बाहर है तो वो नॉन लिविंग थिंग है, बट जब वो बॉडी को एंटर कर जाता है तो हमारे मैकेनिज्म को यूज करता है, हमारे लंग्स को यूज करके काम करना शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब जो है वायरसेस वो नॉन लिविंग में भी आते हैं और लिविंग में भी। जब वो बॉडी से बाहर है तो नॉन लिविंग है, जब बॉडी के अंदर है तो लिविंग है। इसका मतलब जो सेल थ्योरी है वो वायरस के केस में अप्लाई नहीं होती है। सेल थ्योरी में सबसे पहली चीज ही मैंने यही बताई थी, जब श्लीडेन एक्सप्लेन करते हैं उन्होंने कहा था कि all living organisms are made from different kinds of cells, तो वहां पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात हो रही थी। बट जो हमारे वायरस है उनको हम डायरेक्टली लिविंग नहीं बोल सकते। बेसिकली वायरसेस जो होते हैं ए सेलुलर या नॉन सेलुलर होते हैं, तो हम उसमें सेल का कंसेप्ट नहीं लेते हैं, सेल थ्योरी यहाँ पर अप्लाई नहीं होती, ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। सर आप बार बार सेल की बात कर रहे हो, सबसे पहले बताओ सेल होता क्या है, ठीक है, सेल क्या होता है। देखो सबसे पहली बात, अगर आपको एग्जाम में पूछे स्टडी ऑफ सेल, जब हम प्लांट के या एनिमल के सेल की स्टडी करते हैं उस ब्रांच को क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं साइटोलॉजी। तो cytology is the process of study of cell, मतलब सेल का स्ट्रक्चर क्या है, सेल के फंक्शन क्या है, सेल के टाइप्स क्या है, सेल के डिफरेंट ऑर्गेनिल्स क्या है जो सेल्स में प्रेजेंट है, उन सब की स्टडी को क्या बोलते हैं, साइटोलॉजी। तो study of cell is known as cytology, ये पॉइंट भी आप याद रखोगे, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं। अब सर हमने सेल के बारे में आपने बात करी, सेल होता क्या है वो आप बताओ। देखो cell is the basic structural, बस ये इसकी सिंपल डेफिनेशन है, cell is the basic structural and functional unit of all living organism. तो जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, लिविंग पार्ट्स हैं बेसिकली एनिमल या प्लांट का, उनमें सेल जो है उनके स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल। देखो फॉर एग्जाम्पल अगर आप अपना घर बना रहे हो ना, तो आप ब्रिक्स को जोड़ते जाते हो, जोड़ते जाते हो, ईंटें जोड़ते हो और घर बन जाता है। इसका मतलब जो है आपका घर का जो स्ट्रक्चर बन रहा है उसमें किसका रोल है, ब्रिक्स का रोल है। इसी तरह जो सेल का स्ट्रक्चर है उसमें किसका रोल है, बेसिकली जो एनिमल या प्लांट का ऑर्गेनिज्म का स्ट्रक्चर है लिविंग, उसमें मेन रोल किसका, सेल। मतलब सेल जुड़ते जाते हैं, जुड़ते जाते हैं और क्या बन जाता है, ऑर्गेनिज्म बन जाता है। जैसे सेल जुड़ते हैं ना, देखो सेल जुड़ते हैं, एक तरह के सेल जुड़ते हैं तो टिश्यूज बनते हैं, टिश्यूज जुड़ते हैं तो ऑर्गन्स बनते हैं, जैसे हार्ट आपका ऑर्गन है, ब्रेन आपका ऑर्गन है, ये बनते हैं। फिर ऑर्गन से आपके ऑर्गन सिस्टम बन जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हार्ट की बात करें तो सर्कुलेटरी सिस्टम बात करेगा, किडनी में बात करें तो एक्सक्रीटरी सिस्टम बनेगा, उसके बाद ऑर्गन सिस्टम डिफरेंट जुड़ जाते हैं तो हमारे ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं, जैसे ह्यूमन हो गया, जैसे एनिमल्स हो गए, जैसे प्लांट्स हो गए, ठीक है। तो इस तरह से बेसिकली सेल से ही तो स्टार्ट हुआ ना सारा, इसलिए सेल को बोलते हैं स्ट्रक्चर यूनिट। फंक्शन क्या है, देखो बेसिकली आपके जितने भी फंक्शन होते हैं वो सेल लेवल में ही परफॉर्म होते हैं, जितने भी मेटाबॉलिक फंक्शन सेल में। फॉर एग्जाम्पल आप अगर ऑक्सीजन ले रहे हो ना, आप ऑक्सीजन ले रहे हो, आपका ऑक्सीजन और जो कार्बो वो कहाँ पर जाता है, सेल में जाता है, और सेल में ही बेसिकली माइटोकॉन्ड्रिया में ब्रेक डाउन होती है फूड की और एनर्जी निकलती है in the form of ATP, adenosine triphosphate. बहुत बार आपको ये लेक्चर में मैंने पढ़ाया हुआ है। इसका मतलब जो हमारा सेल है ना, बेसिकली सेल में ही सारे बॉडी के इंपॉर्टेंट फंक्शन जो है वो परफॉर्म होते हैं, तो सेल से ही कहानी स्टार्ट होती है। तो ये भी याद रख लेना कि सेल में ही फंक्शंस होते हैं और सेल ही बेसिक स्ट्रक्चर यूनिट है बॉडी का, ठीक है। दिस इज क्लियर, यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब दो तीन शॉर्ट शॉर्ट चीजें बताऊंगा, ये याद कर लो क्योंकि एग्जाम में पूछी जाती है। अगर पूछे सबसे छोटा सेल कौन सा है, स्मॉलेस्ट सेल जो है वो किसका है, तो ये याद कर लेना माइकोप्लाज्मा, ठीक है। माइकोप्लाज्मा ये एक बैक्टीरिया है और इसका सबसे स्मॉलेस्ट सेल माना जाता है, तो smallest cell is of mycoplasma, ठीक है। अगर पूछे सबसे बड़ा सेल किसका है, तो ऑस्ट्रिच का जो अंडा होता है ना उसको बोला जाता है लार्जेस्ट सेल, ऑस्ट्रिच एग। तो ostrich egg is the largest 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 हमारे पास क्या आ जाता है, सेल आ जाता है ऑस्ट्रिच एग, ठीक है। उसके बाद सबसे लंबा सेल, <clears throat> हमारे ब्रेन के जो नर्व सेल्स होते हैं ना, हमारे ब्रेन के जो नर्व सेल्स होते हैं वो सबसे लंबे जो होते हैं, साइज में सबसे लंबे सेल्स होते हैं। तो ये तीन पॉइंट याद रख लेना, स्मॉलेस्ट माइकोप्लाज्मा, लार्जेस्ट जो है ऑस्ट्रिच एग और लॉन्गेस्ट जो है वो नर्व सेल्स कहलाता है, ठीक है। अब देखो एक पॉइंट आप और याद रखोगे कि जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जैसे ह्यूमन बीइंग है या अमीबा है या बैक्टीरिया, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो जिंदा ऑर्गेनिज्म है, वो दो त-, त-, दो पार्ट्स में उसको डिवाइड कर देते हैं। किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। एक हो जाते हैं हमारे यूनिसेलुलर, एक हो जाते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स और दूसरे हो जाते हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। क्या हो जाते हैं? यूनिसेलुलर, मल्टी सेलुलर। नाम से ही पता चला है, यूनि मतलब एक, जो एक तरह के सेल से बने हो, सिंगल सेल से बने हो, मतलब एक जैसे सेल से बने हो, ठीक है, उसको बोलते हैं, मतलब सिंगल सेल से जो बना हो उसको बोलते हैं यूनिसेलुलर। और जो मल्टी सेलुलर मतलब बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा सेल से बने होते हैं, उनको क्या बोलते हैं हम मल्टी। जैसे एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए, ह्यूमंस हो गए, बहुत ज्यादा सेल से बनते हैं, ठीक है, हमारी बॉडी में बहुत सेल्स हैं, बट जो सिंगल सेल से बने उनको बोलते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। इसकी एग्जांपल जो है जैसे अमीबा हो गया, जैसे अमीबा के बाद बैक्टीरियाज हो गए, ठीक है, बैक्टीरिया के बाद पैरामीशियम हो गया, ये सारे किसकी, अ, आ जाते हैं यूनिसेलुलर में। बट मल्टी सेलुलर वो होते हैं जो बहुत ज्यादा सेल से मिलकर बने होते हैं, उनको बोलते हैं multi cellular organism. This is clear, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट एक इंपॉर्टेंट चीज इस क्वेश्चन में हम देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल देखो, आपको एग्जाम में पूछा जाएगा who is known as father of biology. देखो बायोलॉजी हम पढ़ रहे हैं ना, तो बायोलॉजी के फादर कौन, किसको कहा जाता है, तो आप याद रखोगे अरिस्टोटल को। किसको कहा जाता है? अरिस्टोटल को फादर ऑफ बायोलॉजी कहा जाता है। Father of zoology, zoology, zoology जिसे कहते हैं, उसके फादर किसको बोला जाता है? अरिस्टोटल। जूलॉजी क्या होती है? स्टडी ऑफ एनिमल्स, तो एनिमल की स्टडी को जूलॉजी बोलते हैं। एनिमल्स के फादर, एनिमल की स्टडी के फादर को भी अरिस्टोटल बोलते हैं, और पूरी बायोलॉजी के, अ, स्टडी के फादर्स को भी क्या बोलते हैं? अरिस्टोटल कहते हैं, ठीक है। और फादर ऑफ बॉटनी, जिसमें हम प्लांट्स वगैरह की स्टडी करते हैं बॉटनी, उसके फादर किसको बोला जाता है? थियोफ्रेस्टस को, थियोफ्रेटस को, फ्रेस्टस जो भी है यार, इनका नाम देख लेना, बॉटनी थियोफ्रेस्टस को बोला जाता है, ठीक है। क्लियर है? कोई प्रॉब्लम यहां तक नहीं? सर आपने जस्ट अभी तक एक क्वेश्चन पढ़ाया, आपको पंद्रह मिनट हो गए पढ़ाते हुए। भाई एक क्वेश्चन नहीं है ये, इसमें अगर मैं चाहता मैं पच्चीस एमसीक्यूज यहीं से बना सकता था, और ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताएं, एक भी अननेसेसरी चीज नहीं बताई है। इसके बाद चाहे, इसलिए बोल रहा हूँ, चाहे पांच क्वेश्चन हो, दस हो, पंद्रह हो, बीस हो, मैटर नहीं करता, आपको चीजें समझ आए। देखो अब मैं तीन चार क्वेश्चन में सेल ही पूरा खत्म कर दूंगा, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन क्या आता है, the concept of omnis cellula e cellula, ठीक है, regarding cell division was first propose by. ये मैंने अभी आपको एक क्वेश्चन बोला था ना कि सेल थ्योरी में प्रॉब्लम है, श्लीडेन और श्वान की दी हुई सेल थ्योरी में प्रॉब्लम है, क्योंकि वो नहीं बता पा रहे थे कि बेसिकली सेल कैसे बनते हैं। तो उसी को ठीक करने के लिए एक कंसेप्ट आता है ओमनिस सेलुला ए सेलुला। ये कंसेप्ट जो है सेल डिवीजन के बारे में, ये पहली बार किसने प्रपोज करा था? अरिस्टोटल ने करा था, रुडोल्फ विर्चोव ने करा था, श्वान ने करा था, श्लीडेन ने करा था। देखो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी। पहले आप खुद भी ट्राई करा करो। रुडोल्फ विर्चोव जो है उन्होंने ये कंसेप्ट दिया था, किसका? ओमनिस सेलुला ए सेलुला का कंसेप्ट, ठीक है।
अब देखो इसी को बोलते हैं बेसिकली, इसी को बोलते हैं मॉडिफाइड सेल थ्योरी। क्या बोलते हैं? Modified cell theory. इन्होंने 1855 के टाइम पे मॉडिफाइड सेल थ्योरी दी थी। इस मॉडिफाइड सेल थ्योरी में इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि सेल बेसिकली क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। सेल क्या करते हैं, डिवाइड। कोई भी सेल है वो टूटेगा, अभी आगे हम देखेंगे सेल डिवीजन माइटोसिस मायोसिस में। तो बेसिकली सेल जो है वो डिवाइड करता है और नए सेल्स बनते हैं from the pre existing cell. ये याद रखना, इन्होंने बोला था जो भी नए सेल्स बनते हैं ना वो कहाँ से बनते हैं, प्री एग्जिस्टिंग सेल, मतलब जो पहले एग्जिस्ट करते हुए सेल हैं जब वो टूटते हैं उनसे कौन से सेल बनते हैं, नए सेल बनते हैं। इसी कंसेप्ट को बोलते हैं ओमनिस सेलुला ए सेलुला, मतलब जो पहले सेल्स हैं उन्हीं में से नए सेल्स बन रहे हैं, प्री एग्जिस्टिंग सेल्स में से न्यू सेल्स का बनना, इस प्रोसेस को ही बोलते हैं ओमनिस सेलुला ए सेलुला। और इस थ्योरी को बोला था इसने मॉडिफाइड सेल थ्योरी। तो देखो इसने बताया ना कि सेल कैसे बनते हैं, जो हमारे प्री एग्जिस्टिंग सेल्स हैं उन्हीं की बेसिकली मॉडिफिकेशन से न्यू सेल्स बनते हैं, इसलिए इसको मॉडिफाइड सेल थ्योरी भी कहते हैं, ठीक है। इसको एक और नाम है मॉडिफाइड सेल थ्योरी का, मैं भी एग्जाम में पूछ रहे, इसका दूसरा नाम है theory of cell lineage, theory of cell lineage किसको बोलते हैं, मॉडिफाइड सेल थ्योरी को। I hope ये आपको समझ आ गया और रुडोल्फ विर्चोव का आप नाम याद रखोगे, ठीक है। अरिस्टोटल के बारे में हमने देख लिया यार, अरिस्टोटल को फादर ऑफ बायोलॉजी भी बोलते हैं और फादर ऑफ जूलॉजी भी बोलते हैं, आपको साथ साथ रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। फादर ऑफ बायोलॉजी और जूलॉजी किसको बोला जाता है, अरिस्टोटल को बोला जाता है। श्रीडैन और श्वैन के बारे में हमने देख लिया, दोनों ने क्या सेल थ्योरी दी थी। श्रीडैन ने बोला था कि प्लांट जो है वो सेल से बने हुए हैं और श्वैन ने कहा था एनिमल डिफरेंट तरह के सेल से बने हुए हैं। ये पॉइंट भी हमें क्लियर हो गया, दिस इज क्लियर, यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब जो टॉपिक आएगा ना एक सेल ऑर्गेनिल्स वाला, ये टाइम लेगा, आप अच्छे से इसको समझोगे और उसके बाद हम क्या करें, उसके बाद पांच छह क्वेश्चन तो आपके ऐसे ही निकल जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले ये क्वेश्चन ध्यान से देखो, which of the following groups are all membrane bound organelles. <clears throat> इनमें से कौन से ग्रुप्स हैं जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स हैं। देखो सेल के अंदर जो छोटे छोटे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं ना, जिनके डिफरेंट फंक्शंस होते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, लाइसोसोम हो गया, प्लास्टिड्स हो गया, ठीक है, इनके कुछ फंक्शंस हैं, इनको बोलते हैं ऑर्गेनेल्स। क्या बोलते हैं, ऑर्गेनेल्स। क्या बोलते हैं, ऑर्गेनेल्स, ठीक है। अब ये ऑर्गेनेल्स तीन तरह के होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जिनमें एक मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है। पहली बात तो कुछ ऐसे होते हैं जो मेम्ब्रेन होते हैं, फॉर एग्जांपल जिनको बोलते हैं मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेन, मतलब उन ऑर्गेनेल्स के आगे पीछे मेम्ब्रेन होते हैं। फॉर एग्जांपल ये कोई ऑर्गेनेल है, उसके आगे पीछे एक मेम्ब्रेन होगी जो इसको प्रोटेक्ट करेगी, इनको बोलेंगे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल। कुछ ऐसे होते हैं जिनको बोलते हैं नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल, मतलब उनके आगे पीछे कोई मेम्ब्रेन नहीं होती है, ठीक है। अभी तक मैंने सिंपली आपको ये बोला कि जो सेल होता है ना, सेल के अंदर डिफरेंट ऑर्गेनेल्स होते हैं। जैसे आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा mitochondria is known as power house of the cell, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया क्या बनाता है, एनर्जी बनाता है, इसलिए इसको power house of the cell कहते हैं, ठीक है। अब माइटोकॉन्ड्रिया एक सेल ऑर्गेनेल है। अब माइटोकॉन्ड्रिया कैसा हो सकता है, या तो मेम्ब्रेन बाउंड होगा, मतलब उसके आगे पीछे मेम्ब्रेन होगी जो उसको प्रोटेक्ट करेगी, या तो नॉन मेम्ब्रेन बाउंड होगा। तो अभी यही क्वेश्चन पूछा है, which of the following groups are all membrane bound organelles, इनमें से कौन सा ऐसा ग्रुप है जिसमें सारे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स हैं, ठीक है। अगर आपको समझ आ गया कि कौन से मेम्ब्रेन बाउंड है कौन से नहीं है, तो आप इस क्वेश्चन को इजीली कर सकते थे, ठीक है।
पहले मैं आपको बता ही देता हूँ कौन से मेम्ब्रेन बाउंड है कौन से नहीं है। देखो मेम्ब्रेन बाउंड जो होते हैं ना, जिनमें जिनके आगे पीछे मेम्ब्रेन है, उनको दो पार्ट में हम डिवाइड कर देते हैं। एक आ जाता है जिनके आगे पीछे सिंगल मेम्ब्रेन है, इनको बोलते हैं सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स, ठीक है। एक आ जाते हैं डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स, मतलब इनके आगे पीछे दो मेम्ब्रेन है। फॉर एग्जाम्पल ये एक सेल ऑर्गेनेल है, इसके आगे पीछे पहले एक मेम्ब्रेन है फिर दूसरी में, इनको बोलते हैं डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल। है तो मेम्ब्रेन बाउंड ही है, मतलब दोनों में, दोनों के देखो यार सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड हो तब भी मेम्ब्रेन है और डबल है तब भी मेम्ब्रेन है, बट फर्क यह है कि सिंगल में एक मेम्ब्रेन है, डबल में दो मेम्ब्रेन है। उसके बाद यहाँ पर एक लिख लेते हैं नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म, मतलब इनमें कोई भी मेम्ब्रेन नहीं है, ठीक है। कोई डिफिकल्ट नहीं पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल इजीली सारी चीजें समझा रहा हूँ, आपको समझ आनी चाहिए। देखो सबसे पहले सिंगल मेम्ब्रेन में याद रखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है, क्या फंक्शन है, अभी बता दूंगा सारा, जस्ट अभी इतना याद रखो कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहीं पर लिख लो सिंगल मेम्ब्रेन है, ठीक है। उसके बाद वैक्यूल जो है वो भी सिंगल मेम्ब्रेन है, लाइसोसोम सिंगल मेम्ब्रेन है, ये याद कर लेना, लाइसोसोम सुसाइडल बैग ये क्या है, सिंगल मेम्ब्रेन है। और गोल्गी अपरेटस जो है, गोल्गी बॉडी जिसे कहते हैं, वो भी क्या है, वो भी सिंगल मेम्ब्रेन है, ठीक है। ये क्लियर है। सिंगल मेम्ब्रेन है इसका मतलब मेम्ब्रेन बाउंड है, बट मेम्ब्रेन बाउंड में ये सिंगल मेम्ब्रेन है क्योंकि इनके आगे पीछे एक ही मेम्ब्रेन है। तो चार आगे endoplasmic reticulum, vacuole, lysosome, Golgi body. इतनी बार रिवाइज करवा दूंगा, दिमाग में फिक्स हो जाएंगी चीजें। डबल मेम्ब्रेन कौन सी आ गई, सबसे पहले आ गया माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया डबल मेम्ब्रेन, देखो मेम्ब्रेन है और डबल भी है, मतलब दो मेम्ब्रेन है इसके आगे पीछे, ठीक है। उसके बाद जो हमारा न्यूक्लियस जो है, ब्रेन ऑफ द सेल, ये भी डबल मेम्ब्रेन होता है। उसके बाद प्लास्टिड्स जो होते हैं, प्लास्टिड जो प्लांट सेल में पाए जाते हैं, क्लोरोप्लास्ट हो गया, ये भी कौन से होते हैं, ये भी डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनेल्स होते हैं, ठीक है। आप पूछेगा कौन से ऐसे हैं जिनमें मेम्ब्रेन नहीं है, तो देखो यार राइबोसोम में नहीं है मेम्ब्रेन, राइबोसोम में मेम्ब्रेन नहीं है। उसके बाद जो हमारा न्यूक्लियोलस होता है, न्यूक्लियस के अंदर होता है, न्यूक्लियोलस जो है इसमें भी नहीं होता है। सेल वॉल जो है इसमें भी नहीं होती है, ठीक है, सेल वॉल इसमें भी नहीं होती है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको राइबोसोम के बारे में याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है। इसके साथ और भी हैं, जैसे सेंट्रियोल है, इसमें भी नहीं होती है, सेंट्रोसोम है, इसमें भी नहीं होती है, बट ये इतने भी इंपॉर्टेंट नहीं है। राइबोसोम में बिल्कुल याद रखना, इसमें कोई मेम्ब्रेन नहीं होती है। जहां पर भी राइबोसोम आएगा वहां पर आप कट कर दोगे क्योंकि इसमें कोई भी मेम्ब्रेन नहीं होती है। राइबोसोम याद कर लेना, कोई मेम्ब्रेन नहीं होती। माइटोकॉन्ड्रिया में डबल मेम्ब्रेन होती है, याद कर लेना। प्लास्टिड में भी डबल मेम्ब्रेन होती है। उसके बाद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, लाइसोसोम हो गया, गोल्गी बॉडीज हो गया, इनमें क्या होता है बेसिकली, इनमें हमारे पास सिंगल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर करना तो बिल्कुल इजी था, मैंने आपको बोला जस्ट इतना याद रखो कि राइबोसोम नॉन मेम्ब्रेन है, राइबोसोम में कोई मेम्ब्रेन नहीं होती। तो पहले क्वेश्चन में देखो, पहले चार ऑप्शन में राइबोसोम आ रहा है, इसने पूछा मेम्ब्रेन बाउंड बताएं, तो ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरे में देखो, दूसरे में भी राइबोसोम आ रहा है, ये भी नहीं हो सकता। तीसरे में भी राइबोसोम आ रहा है, ये भी नहीं हो सकता। और चौथे में भी राइबोसोम आ रहा है, ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। ये आपको कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन डाला था।
तो बस आपको जस्ट इतना याद रखना है कि राइबोसोम जो है, क्यों? क्योंकि राइबोसोम देखो ना, सब ऑर्गेनिल्स में जो नॉन मेम्ब्रेन है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है राइबोसोम। तो राइबोसोम जहां भी आ गया तो वो मेम्ब्रेन बाउंड नहीं हो सकता, ठीक है। तो बेसिकली जो है इस क्वेश्चन का आंसर जो है इसमें कोई भी नहीं है करेक्ट, क्योंकि राइबोसोम इसमें सब में आ रहा है। तो मैंने आपको बता दिया बेसिकली सिंगल मेम्ब्रेन कौन से हैं, डबल। देखो अब यहाँ पर मेम्ब्रेन बाउंड इस बार पूछा है, अगली बार क्वेश्चन में पूछे इनमें से कौन से सिंगल मेम्ब्रेन है, तो वहां पर भी राइबोसोम आया तो उड़ा देना, वहां पर माइटोकॉन्ड्रिया आया तो भी उड़ा देना, माइटोकॉन्ड्रिया डबल मेम्ब्रेन है, सिंगल मेम्ब्रेन में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो सकता है, लाइसोसोम हो सकता है, गोल्गी बॉडीज हो सकता है। तो इस तरह से आपने इन चीजों को याद रखना है। This is clear. Basically होता पता है क्या, ध्यान से सुनो, ये सारे पढ़ेंगे हम बेसिकली हर एक का फंक्शन क्या है। बेसिकली हमारे पास दो तरह के सेल्स होते हैं, एक होते हैं प्रोकैरियोटिक, ठीक है, एक होता है प्रोकैरियोटिक। नेक्स्ट लेक्चर में इस प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक को इन डेप्थ पढ़ा दूंगा, बट अभी थोड़ा बता देता हूँ। यूकैरियोटिक, प्रो मतलब होता है प्रिमिटिव, कैरियोटिक बेसिकली जब न्यूक्लियस की बात होती है ना तब उसके लिए कैरियोटिक वर्ड यूज होता है। तो प्रो मतलब प्रिमिटिव, मतलब जिनका न्यूक्लियस प्रिमिटिव है, पुराना है, मतलब इनके, इनका जो न्यूक्लियस होता है ना, इनके आगे पीछे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है। क्या होता है, न्यूक्लियस में के बाहर न्यूक्लियस को प्रोटेक्ट करने वाली मेम्ब्रेन को बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होते। यूकैरियोटिक में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, ये याद कर लेना। और प्रोकैरियोटिक में क्या होता है, प्रोकैरियोटिक में ये जो सेल ऑर्गेनिज्म मैंने बताया ना, जैसे राइबोसोम हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया, ये नहीं होते हैं। यूकैरियोटिक्स में ये सारे सेल ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं। और सेल ऑर्गेनिज्म मेनली कहां पर प्रेजेंट होते हैं, साइटोप्लाज्म में। कहां पर प्रेजेंट होते हैं, साइटोप्लाज्म। सर एक बार हमें बताओ कि कहां है साइटोप्लाज्म, कहां पर है सेल, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर एक चीज तो मैंने आपको बता दिया, अगर कोई पूछे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म कहां पर प्रेजेंट होते हैं तो यूकैरियोटिक सेल्स में, ठीक है, यूकैरियोटिक सेल्स में प्रेजेंट होते हैं, प्रोकैरियोटिक में नहीं होते। प्रोकैरियोटिक सेल्स को बोलते हैं प्रिमिटिव सेल्स, इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनकी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अच्छे से प्रिपेयर नहीं होती है, मतलब इनका न्यूक्लियस जो है उसके बाहर मेम्ब्रेन नहीं होती है, डायरेक्ट साइटोप्लाज्म के कंटेक्ट में होती है। बट यूकैरियोटिक में ऐसा नहीं होता, यूकैरियोटिक के न्यूक्लियस के आगे पीछे अच्छी खासी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, ये पॉइंट भी आपने याद रखना है। अब देखो यहाँ पर ये डायग्राम मैंने इसलिए डाली है ताकि मैं आपको बता सकूँ थोड़ा सेल के बारे में। ये एक सेल है मेरे पास, इससे, इसके थ्रू मैं आपको कुछ चीजें समझाऊंगा, फिर हम फंक्शन देखेंगे एक एक करके, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम का, गोल्गी बॉडीज का क्या फंक्शन है और इसके रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले देखो, ध्यान से देखो, ये हमारी बाहर आ गई प्लाज्मा मेम्ब्रेन। मैंने आपको बताया ये बेसिकली एक एनिमल सेल है, तो ये बाहर उसके आगे क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये पूरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है। अब उसके बाद ये आ गया आपका न्यूक्लियस, ये दिख रहा है ना, ये आपका क्या है न्यूक्लियस, ठीक है, ये आपका न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस है, ठीक है। इस न्यूक्लियस में देखो, सबसे पहले न्यूक्लियस के अंदर ये न्यूक्लियोलस है, न्यूक्लियस के अंदर है ये क्रोमेटिन, मतलब थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। बेसिकली डीएनए सारा यहीं पर होता है, जेनेटिक मटेरियल जो ट्रांसफर होता है वो सारा न्यूक्लियस के अंदर होता है, ठीक है। उसके बाहर ये न्यूक्लियर के बाहर ये मेम्ब्रेन है जिसको बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अब ये हमारे पास क्या है, ये है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये आपको दिख रहा है ना जो ये सारा, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये बेसिकली सरफेस एरिया प्रोवाइड करता है राइबोसोम को। तो देखो इसके ऊपर ये चिपके हुए जो रेड रेड पोर्शन आपको दिख रहा है, इनको क्या बोलते हैं, राइबोसोम। राइबोसोम ही बेसिकली प्रोटीन बनाते हैं, ठीक है। एक बार समझो बेसिकली क्या क्या है, जस्ट फिगर को समझ लो, फिर मैं फंक्शन बता दूंगा।
हमने क्या देखा, बाहर हमारे प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, सेंटर में हमारा न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस है और देखो न्यूक्लियस के अंदर ही क्रोमेटिन है। एग्जाम में पूछ ले क्रोमेटिन साइटोप्लाज्म है, नहीं, ये पूरा साइटोप्लाज्म जो न्यूक्लियस के बाहर वाला पोर्शन है ना, ये सारा ये साइटोप्लाज्म है। क्या आपको क्रोमेटिन साइटोप्लाज्म में दिख रहा है? नहीं, ये न्यूक्लियस के अंदर है। न्यूक्लियोलस साइटोप्लाज्म में दिख रहा है? नहीं, न्यूक्लियस के अंदर है, ठीक है। तो बाकी सारा इसको छोड़ के कहां पर है, ये सारा बाकी साइटोप्लाज्म है, ठीक है। साइटोप्लाज्म एक जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसको बोलते हैं साइटोप्लाज्म। अब देखो फॉर एग्जांपल जैसे राइबोसोम ये endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum के साथ अटैच हुए हैं, ये प्रोटीन को बनाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया देखो साइटोप्लाज्म है, माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोलते हैं, power house of the cell, energy बनाता है, ठीक है। एक एक करके सारे बताऊंगा। ये आ गए सेंट्रोसोम हमारे, ये लाइसोसोम सुसाइडल बैग, कोई भी इंफेक्शियस चीज आती है उसको खत्म कर देते हैं। ये आ गए स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये लिपिड्स वगैरह फॉर्मेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ये सेक्रेटरी वेसल, देखो क्या होता है, खाना बनता है, खाना बनने के बाद जो है गोल्गी बॉडीज में आता है, उसके बाद सेक्रेटरी वेसल के थ्रू यहाँ से सेल से बाहर निकल जाता है, ठीक है। उसके बाद ये आ गया वैक्यूल्स, वैक्यूल्स जो है बेसिकली एनर्जी फूड को स्टोर करने का काम करते हैं। फिर ये, ये साइटोप्लाज्म है पूरा जेली लाइक स्ट्रक्चर, ये गोल्गी बॉडीज है, इसका बताऊंगा क्या फंक्शन है। ये सारी चीजें आपको सेल के बारे में समझ आ गई। तो I hope आपको पता चल गया कि सेल में ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। अगर सपोज करो ये प्लांट सेल होता है, इसके बाहर एक और मेम्ब्रेन होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, सेल वॉल, ठीक है। समझ आ गया प्लांट सेल एनिमल सेल। अगर कोई पूछे न्यूक्लियोलस कहाँ होता है, न्यूक्लियस में होता है। क्रोमेटिन कहाँ होता है, न्यूक्लियस के अंदर होता है। डीएनए कहाँ पर होता है, न्यूक्लियस के अंदर होता है, ये याद रखना। बाकी जैसे अगर पूछे राइबोसोम वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ जुड़े हुए हैं। अगर पूछे माइटोकॉन्ड्रिया साइटोप्लाज्म में है, तो इस तरह से आपको चीजें याद रखनी है। इनकी लोकेशन तो पहले आपको पता होनी ही चाहिए। अब एक एक करके सबके हम फंक्शन देखें। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे किसके साथ, माइटोकॉन्ड्रिया के। सबसे पहले हम किसके साथ स्टार्ट करेंगे, इसको मैं जूम कर लेता हूं ताकि मुझे स्पेस मिल जाए आपको बताने के लिए। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के साथ। देखो माइटोकॉन्ड्रिया के लिए जस्ट आपने दो चीजें याद रखनी। एक, माइटोकॉन्ड्रिया को बोलते हैं power house of the cell. क्या बोलते हैं, power house of the cell. क्यों? क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में ही एनर्जी बनती है। और अगर कोई पूछे हमारे सेल में एनर्जी किस फॉर्म में बनती है, तो एटीपीस के फॉर्म में बनती है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। आप अगर, अगर मैं बोल रहा हूं ना तो भाई एनर्जी है तो बोल रहा हूं ना, वो एनर्जी मेरे माइटोकॉन्ड्रिया में बनी है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया में एनर्जी बनी है, इसलिए इसको power house of the cell बोलते हैं। और एनर्जी बनती है जो करेंसी, जो एनर्जी करेंसी उसको बोलते हैं एटीपीस, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। क्लियर है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आपने याद रखना है माइटोकॉन्ड्रिया का अपना डीएनए होता है, ठीक है। डीएनए मतलब माइटोकॉन्ड्रिया का अपना जेनेटिक मटेरियल होता है, ये बात याद रखना, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया का अपना जेनेटिक मटेरियल होता है, मतलब माइटोकॉन्ड्रिया अपना। ऐसे डीएनए कहां पर होगा, न्यूक्लियस में। मैंने आपको बोला जितना भी जेनेटिक मटेरियल होता है वो न्यूक्लियस के अंदर होता है। क्या माइटोकॉन्ड्रिया न्यूक्लियस में था? नहीं, वो कहां पर था, साइटोप्लाज्म में। बट माइटोकॉन्ड्रिया की आपने एक क्वालिटी याद रखनी है कि माइटोकॉन्ड्रिया का अपना डीएनए होता है, मतलब इसका अपना जेनेटिक मटेरियल होता है। तो इसका मतलब माइटोकॉन्ड्रिया भी एज अ जीन ट्रांसफर होता है मदर से बेबी में, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर कुछ डिसीजेस भी मदर से बेबी में इसलिए आती, ये हम बाद में देखेंगे, ठीक है। अभी हम वहां पर नहीं पहुंचे, जस्ट इतना याद रखो। नेक्स्ट, न्यूक्लियस की बात करें, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस तो आपको याद करना है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, न्यूक्लियस को ब्रेन ऑफ द सेल बोलते हैं। भाई सेल के डिफरेंट पार्ट्स हैं ना, जितनी भी सेल एक्टिविटीज हैं उनको कंट्रोल करने का काम क्या करता है, न्यूक्लियस। जैसे एक कंप्यूटर के लिए सीपीयू इंपॉर्टेंट है ना, वैसे एक ऑर्गेनिज्म के लिए न्यूक्लियस इंपॉर्टेंट, एक सेल के लिए न्यूक्लियस इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद हमने देखा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, आपको सारे डायग्राम में मैंने बताया हूं। देखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम है लिपिड्स को बनाना और प्रोटीन्स को बनाना। क्या बनाना? लिपिड्स को बनाना और प्रोटीन को बनाना। ये काम किसका? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। एग्जाम में आएगा लिपिड्स और प्रोटीन की सिंथेसिस में कौन हेल्प करते हैं, सिंथेसिस मतलब प्रोडक्शन में कौन हेल्प करते हैं, लिपिड्स में, ठीक है। अब लिपिड दो तरह के, देखो एक होते हैं smooth endoplasmic reticulum, sorry endoplasmic reticulum दो पार्ट में डिवाइड हैं, एक होते हैं स्मूथ वाले, एक होते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि इनको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्यों बोलते हैं। इनको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। कौन प्रेजेंट होते हैं? राइबोसोम। तो राइबोसोम्स की प्रेजेंस होने की वजह से इसको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं, ठीक है। जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है इनके बारे में याद रखना, इनकी सरफेस में राइबोसोम नहीं होते और इनसे क्या बनते हैं, लिपिड्स बनते हैं। क्या बनते हैं? लिपिड्स बनते हैं। लिपिड्स बेसिकली प्लाज्मा मेम्ब्रेन आगे बनाएगा। और जो ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इसमें राइबोसोम है और बेसिकली राइबोसोम की प्रेजेंस की वजह से यहाँ पर क्या बनती है, प्रोटीन बनती है। प्रोटीन हमारी बॉडी को बिल्ड करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। आप जिम शिम जाते हो ना, तो वही प्रोटीन की बात हो रही है। दिस इज क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। न्यूक्लियस को ब्रेन कहते हैं सेल का। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में लिपिड्स और प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक होते हैं स्मूथ वाले, एक होते हैं रफ वाले। स्मूथ लिपिड बनाते हैं, रफ वाले में राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं इसलिए रफ बोलते हैं, और प्रोटीन की सिंथेसिस में ये हेल्प करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, उसके बाद देखो, उसके बाद क्या आया था, उसके बाद मैंने आपको लाइसोसोम दिखाया था ना, लाइसोसोम भी दिखाया था आपको। लाइसोसोम कहां पर दिखाया था मैंने आपको, साइटोप्लाज्म। देखो लाइसोसोम को बेसिकली बोलते हैं suicide bag of the cell, suicide bag of the cell. Basically देखो ध्यान से सुनो, लाइसोसोम का काम क्या है, लाइसोसोम का काम क्या है। अगर सपोज करो हमारे सेल के अंदर कोई भी अगर फॉरेन पार्टिकल आ जाता है जिसकी हमारे सेल को जरूरत नहीं है, तो ये लाइसोसोम उसको खत्म कर देते हैं, ठीक है, उसको खत्म कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई इन्फेक्शन है, अमीबा बैक्टीरिया आ गया, उसको खत्म करते हैं लाइसोसोम। अब कई बार क्या, इसमें एक एंजाइम होता है जो उसको खत्म कर देता है, ठीक है। अब कई बार क्या होता है कि लाइसोसोम जो है वो टूट जाता है, तो वो एंजाइम जो है बाहर निकल जाता है। अब जब वो एंजाइम बाहर निकल जाता है, उसका काम है खत्म करना, जो उसके सामने आया उसको खत्म कर देना। और कई बार क्या होता है, जब कोई बैक्टीरिया वगैरह प्रेजेंट नहीं होता, ये लाइसोसोम खुल जाता है, तो ये क्या कर देता है, अपने ही सेल को खत्म कर देता है, इसलिए इसको सुसाइड बैग है। जैसे सुसाइड का मतलब क्या होता है, खुद को ही खत्म कर देना। देखो एज लाइसोसोम का काम खुद को खत्म करना नहीं है, लाइसोसोम का काम है फॉरेन पार्टिकल को खत्म करना। बट कई बार क्या होता है, ये बर्स्ट हो जाता है और अपने ही सेल को खुद ब खुद खत्म कर देता है, इसलिए हम लाइसोसोम को बोलते हैं suicide bag of the cell. This is clear, यहां पर भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट देखो लाइसोसोम के बाद और क्या है, उसके बाद हमारे पास लाइसोसोम के बाद अगर मैं बात करता हूँ तो उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं प्लास्टिड्स। क्या आ जाते हैं? प्लास्टिड। तो प्लास्टिड्स की अगर मैं बात करूं, प्लास्टिड्स में आपने एक याद रखना है, प्लास्टिड्स में अभी प्लास्टिड्स भी दिखाए थे, प्लास्टिड में आते हैं क्लोरोप्लास्ट। किसमें होते हैं? प्लांट सेल में। क्या होते हैं? क्लोरोप्लास्ट किसमें होते हैं? Plant cell. देखो क्लोरोप्लास्ट में आपका ग्रीन कलर पिगमेंट होता है, जो आपको पता है क्या होता है, क्लोरोफिल। क्या होता है? ग्रीन कलर पिगमेंट होता है क्लोरोफिल, जो प्लांट को खाना बनाने में हेल्प करता है, फोटोसिंथेसिस।
प्रोसेस में हेल्प करता है। इसलिए जो हमारे क्लोरोप्लास्ट है ना, इसको बोलते हैं किचन ऑफ द सेल। क्या बोलते हैं? किचन ऑफ द सेल। क्यों? क्योंकि इसमें क्या बनता है? खाना बनता है। क्या बनता है? खाना बनता है। तो आपको पता है ना, प्लांट में खाना इसलिए बनता है, फोटोसिंथेसिस इसलिए होती है क्योंकि उनमें क्लोरोफिल होती है। क्लोरोफिल एक तरह का बेसिकली उसमें जेली लाइक फ्लूइड होता है, वो किससे बनता है? वो क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है। तो क्लोरोप्लास्ट एक तरह का सेल ऑर्गेनेल है, इसलिए इसको बोलते हैं किचन ऑफ द सेल। ये मैन्युफैक्चरिंग और स्टोरिंग ऑफ फूड में हेल्प करता है, प्लांट्स और एल्गी वगैरह में प्रेजेंट होता है, ठीक है, ब्लू ग्रीन एल्गी में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इंपॉर्टेंट राइबोसोम। ऑल्दो मैंने राइबोसोम आपको पढ़ा दिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में समझाया था कि राइबोसोम रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ अटैच हो जाता है और इसका काम है प्रोटीन की सिंथेसिस करना। एग्जाम में पूछेगा protein factory of the cell, protein factory of the cell किसको बोला जाता है? तो हमारे राइबोसोम को बोला जाता है। सर इतना समझ आ गया, इसमें हमें कोई भी दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट इज, उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है गोल्गी बॉडीज, गोल्गी अपरेटस या गोल्गी बॉडीज। ये एक सिंगल मेम्ब्रेन है, बताया था कौन सा सिंगल है, डबल है, राइबोसोम नो मेम्ब्रेन, तो रिवाइज भी करते चलो। तो गोल्गी अपरेटस या गोल्गी बॉडीज की बात करें तो गोल्गी बॉडीज का काम है, आप देखो राइबोसोम ने प्रोटीन बनाई, ध्यान से सुनो, राइबोसोम जो है वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में लगा था, उसने प्रोटीन बना दी। अब प्रोटीन बनाने के बाद प्रोटीन आती है गोल्गी बॉडीज में। यहाँ पर प्रोटीन की क्या होती है, पैकेजिंग होती है। प्रोटीन के बाद आसपास की फालतू चीजें उनको रिमूव किया जाता है, मतलब इसकी थोड़ी मॉडिफिकेशन होती है, फिर इसकी ट्रांसपोर्ट होती है toward different part of the body. तो ये तीनों काम कौन करता है, गोल्गी बॉडीज करते हैं, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। क्या याद रखना है, गोल्गी बॉडीज का काम है प्रोटीन की पैकेजिंग करना, उनकी मॉडिफिकेशन करना, उनको ट्रांसपोर्ट करना। जितने भी इंपॉर्टेंट सेल ऑर्गेनिल्स थे उनके फंक्शंस हमने देख लिए। अब क्वेश्चन तो आप चुटकियों में उड़ा लोगे, ठीक है। जो दो तीन इसके रिलेटेड क्वेश्चन है ना, वो आपको उड़ाने में टाइम नहीं लगेगा। देखो क्वेश्चन नंबर फोर पे मूव करते हैं। Which of the following is known as suicide bag of the cell. तो सेल के सुसाइड बैग किसको बोलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को, गोल्गी कॉम्प्लेक्स को, लाइसोसोम को, न्यूक्लियस को। अगर ये क्वेश्चन आप नहीं कर पाओ इसका मतलब आपकी कंसंट्रेशन नहीं थी, मैंने तो अपना हंड्रेड परसेंट दिया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर है option C, lysosomes are known as suicide bags. क्यों बोला जाता है, क्योंकि पहले तो आपको पता होना चाहिए सिंगल मेम्ब्रेन थे, ठीक है, रिवाइज करवा देता हूँ। सिंगल मेम्ब्रेन थे, प्लांट एनिमल सेल दोनों में पाए जाते हैं लाइसोसोम, ये भी याद कर लेना, ठीक है। लेकिन यूकैरियोटिक्स में होते हैं क्योंकि मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म यूकैरियोटिक में ही पाए जाते हैं। देखो बात ऐसे क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आपको एग्जाम में अब हर बार ये थोड़ी बच्चे वाला क्वेश्चन पूछेगा। देखो आप बोलते हो कि सर आपके सिलेबस में इलेवन ट्वेल्थ मेंशन है, देखो मैं आपको अभी जब फिजिक्स में पढ़ाऊंगा ये चीज समझाऊंगा। इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस में इलेवन ट्वेल्थ क्या है, जो नाइन टेंथ में सेल पढ़ा उसका थोड़ा बड़ा वर्जन है, सेल तो वही है ना, उसमें थोड़ी आपको और चीजें पढ़नी है। तो फॉर एग्जाम्पल नाइन टेंथ में आपको बोलता है ये यूकैरियोटिक है, ये प्रोकैरियोटिक है। अब एग्जाम में आपको इस तरह से आ जाएगा कि लाइसोसोम यूकैरियोटिक में होता है, प्रोकैरियोटिक में। तो भाई सोचो, हाँ लाइसोसोम मेम्ब्रेन बाउंड था कि नॉन मेम्ब्रेन बाउंड था। अगर तो मेम्ब्रेन बाउंड है तो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिल्स यूकैरियोटिक में प्रेजेंट होते हैं, इसलिए यूकैरियोटिक में होगा। तो यही चीजों को आपको समझना आना चाहिए, इन्हीं बेसिकली यही दिमाग चलाओगे ना तो पेपर बेसिकली सॉल्व होते हैं, अदरवाइज <coughs> यहीं पर दिक्कत आती है।
ठीक है। इसलिए अब एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कई बार लाइसोसोम्स को कौन बनाता है, याद रखना है जो हमारी गोल्गी बॉडीज है ना, गोल्गी ऑपरेटर्स, वही लाइसोसोम को बनाती है। ये पॉइंट भी आप कहीं ना कहीं नोट कर लो, ठीक है। ये पॉइंट मुझे भूल गया था। इसको suicide bag of the cell भी कहते हैं। और ये क्या काम करता है, सुसाइड बैग क्यों बोलते हैं, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया क्यों इसको सुसाइड बैग कहते हैं, ठीक है। अब माइटोकॉन्ड्रिया बता दिया यार, power house of the cell वगैरह अपना डीएनए होता है, ये अच्छे से समझा दिया। गोल्गी कॉम्प्लेक्स का क्या काम है, देखो मैंने आपको बोला प्रोटीन कहाँ पर बनती है, राइबोसोम में। वो ट्रांसपोर्ट वेसिकल के थ्रू क्या करती हैं, कहाँ पर आ जाती हैं, गोल्गी बॉडीज में, वहां पर वो चेंज होते हैं, थोड़ी मॉडिफिकेशन वगैरह होते हैं फाइनल प्रोडक्ट। और जो मैंने आपको सिक्रेटरी वेसिकल बताया था उसके थ्रू वो बाहर निकल जाती हैं। तो इस तरह से गोल्गी बॉडीज जो है प्रोटीन की फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है, क्लियर है। बाकी न्यूक्लियस वगैरह ब्रेन ऑफ द सेल ये हमने ऑलरेडी कवर कर लिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है, Which are the following cell organelles is responsible for transport, modifying and packaging proteins and lipids? Sir आप ये क्यों पढ़ा रहे हो जब आपने समझा दिया, भाई आपको पीवाईक्यूज दिखाने, आपको लगना भी चाहिए ना कि जो आपने क्वेश्चन पढ़ा, जो आपने कंसेप्ट समझा, वो आप एग्जाम में अप्लाई भी कर पा रहे हो। तो बेसिकली क्या कह रहा है कि कौन से सेल ऑर्गेनेल जो है ट्रांसपोर्ट, मॉडिफाइंग और पैकेजिंग प्रोटीन और लिपिड्स की करता है, उसको माइटोकॉन्ड्रिया बोलते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्गी ऑपरेटस या लाइसोसोम वगैरह। क्या बोलते हैं बेसिकली जो ट्रांसपोर्ट वगैरह काम करता है और मॉडिफिकेशन करता है, that are known as Golgi complex या गोल्गी ऑपरेटर्स कहते हैं। देखो बेसिकली इसका नाम गोल्गी ऑपरेटर या गोल्गी कॉम्प्लेक्स पता क्यों पड़ा, इसका जो कंसेप्ट है ना बेसिकली वो दिया था, इसको डिस्कवर करने का काम किया था कमिलो गोल्गी ने, इसलिए इसको बोला जाता है, ठीक है। ये एक सिंगल मेम्ब्रेन ऑर्गेनेल है। तो अगर पूछे किसमें पाया जाता है, यूकैरियोटिक में पाया गया, मेम्ब्रेन बाउंड है, ठीक है। इसका फंक्शन मैंने आपको बता दिया। माइटोकॉन्ड्रिया तो बता ही दिया, माइटोकॉन्ड्रिया डबल मेम्ब्रेन है, ये बिल्कुल बात भूलना, ठीक है, एनर्जी प्रोड्यूस करता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी हमने देख लिया, एक होता है स्मूथ वाला, एक होता है रफ वाला। रफ वाले में राइबोसोम होता है, प्रोटीन बनता है और यहाँ पर लिपिड बनता है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अब देखो न्यूक्लियस के बारे में भी हमने पढ़ लिया। एक होता है देखो एक चीज बता देता हूँ, न्यूक्लियस के अंदर याद रखना एग्जाम में पूछेगा, जैसे अभी देखा ना माइटोकॉन्ड्रिया का अपना डीएनए होता है, ये तो सेल ऑर्गेनेल अपना डीएनए, ऐसे डीएनए कहां पर प्रेजेंट होता है, वैसे तो बता चुका हूं, डीएनए न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है। कहां पर प्रेजेंट होता है, डीएनए न्यूक्लियस। डीएनए की फुल फॉर्म पूछेगा डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। क्या इसकी फुल फॉर्म है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। ये कहां पर प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है। इसका काम क्या है डीएनए का, देखो जो आपका हेरिडिटी मटेरियल है, जिसको जेनेटिक मटेरियल होता है पेरेंट्स से, आपका कान मिलता है, नाक मिलता है मम्मा से पापा से, ये जेनेटिक इन्फॉर्मेशन जो है बेसिकली ट्रांसफर करने का काम कौन करता है, हमारा डीएनए करता है, ठीक है, ये भी क्लियर है। सर क्वेश्चन आप बड़े जल्दी हो रहे हैं, सर हमने कंसेप्ट समझ लिया इसलिए हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राइबोसोम्स आर साइट्स फॉर, राइबोसोम्स में क्या बनता है, प्रोटीन बनते हैं, फैट बनते हैं, फोटोसिंथेसिस होती है या रिस्पायरेशन। तो राइबोसोम्स में प्रोटीन सिंथेसिस होती है, ये आपको पता है। अब आपको पूछे राइबोसोम, देखो जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया ना गोल्गी बॉडीज का नाम गोल्गी बॉडी इसलिए पड़ा क्योंकि कैमिलो गोल्गी ने कंसेप्ट दिया। अब कुछ आप खुद भी होम असाइनमेंट करोगे, फॉर एग्जांपल देखो आप जितना मैंने पढ़ाया था मैंने पढ़ा दिया, अब आपने क्या करना है, आपने मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में, जो तो मैंने सेल ऑर्गेनेल बता दूंगा ये किसने डिस्कवर करे वो तो बता दिए, बट जैसे फॉर एग्जाम्पल माइटोकॉन्ड्रिया मैंने नहीं बताया किसने डिस्कवर करा, आप मुझे कमेंट सेक्शन, इसी तरह से एक दूसरे की हेल्प करोगे तो सिलेबस कंप्लीट होगा। अगर सिर्फ अपना मतलब देखोगे, सिर्फ अपना प्रॉफिट देखोगे, वीडियो देख के निकल जाओगे, कुछ कमेंट नहीं करोगे, दूसरों को कुछ नहीं बताओगे, तो यहीं बैठे रहोगे।
मैं क्लियर कट बात करता हूँ, देखो मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन हूँ। अगर आप हेल्प करोगे, फॉर एग्जाम्पल माइटोकॉन्ड्रिया का नाम कोई लिख रहा है किसने डिस्कवर करा है, लाइसोसोम का कोई लिख रहा है किसने डिस्कवर करा है, ऐसे सारे मिलकर अगर लिखेंगे ना ये इसने इसने डिस्कवर करा, इसने डिस्कवर करा है, तो अगर कमेंट भी गो थ्रू करोगे ना, एग्जाम में चले जाओगे तो काम बन जाएगा। अगर सिर्फ बैठे रहोगे मैं अकेले कर लूंगा ये सिलेबस, तो इतना सिलेबस है ना तुम अकेले नहीं कवर कर पाओगे। एक दूसरे की मदद करोगे और कुछ थोड़ी मेरी भी करोगे और थोड़ी मैं आपकी करूंगा तो काम बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं ये नहीं बोलता सारा यहाँ से आएगा, ये मेरी आइडियोलॉजी नहीं है, स्टार्टिंग से मेरे प्रिंसिपल्स नहीं आते इसमें। मैं आपको अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा, बट अगर आप भी सिंसियरिटी से जो मैं होमवर्क दे रहा हूँ वो कमेंट सेक्शन में लिखते जाओगे और दूसरे पढ़ते जाओगे, ठीक है। जैसे एक ने माइटोकॉन्ड्रिया लिख लिया भाई, दूसरा लाइसोसोम लिख दो, लाइसोसोम किसने डिस्कवर करा, तीसरा कुछ और लिख दो जो हमने बाकी पढ़े हुए हैं, ठीक है। गोल्गी बॉडीज तो मैंने बता दिया, अब राइबोसोम भी मैं बता देता हूँ। राइबोसोम को डिस्कवर करने किसने करा था, जॉर्ज पैलाडे ने, ठीक है, जॉर्ज पैलाडे ने। तो ये एक तो आपको पता चल गया, दो आपको पता चल गया, बाकी भी लिखो, ठीक है। बाकी जैसे साइटोप्लाज्म लिखो किसने लिखा, पुरकंजी ने क्या करा था, पुरकंजी ने मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में क्या डिस्कवर करा था। तो ये लिखो, अगर लिखोगे तो एक दूसरे को हेल्प मिलेगी, और अगर बैठे रहोगे सिर्फ आपको स्पून फीडिंग करनी है कि आपके मुंह में ही निवाला जाएगा तो फिर नहीं होगा। एग्जाम निकालने के लिए स्मार्ट वर्क चाहिए, आपको यहाँ से मिल रहा है कि किस तरह से आपने चीजों को पढ़ना है, वही चीजें पढ़नी है आपको, उन्हीं पे आपको फोकस करना है, ठीक है। देखो राइबोसोम में, देखो राइबोसोम कहां पर बनते हैं, राइबोसोम से प्रोटीन बनते हैं, राइबोसोम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ जुड़े हुए हैं, बट राइबोसोम खुद कहां पर बनते हैं ये आपको पता हो। देखो मैंने अभी न्यूक्लियस के अंदर आपको एक चीज बताई थी, न्यूक्लियोलस, ये कहां पर था, न्यूक्लियस के अंदर, यहीं पर राइबोसोम्स बनते हैं, ये याद कर लेना, राइबोसोम्स की फॉर्मेशन कहां पर होती है, ठीक है। देखो राइबोसोम दो तरह के होते हैं, थोड़ा डिफिकल्ट ये कंसेप्ट है, तो राइबोसोम दो तरह के होते हैं, मे बी आपको एग्जाम में पूछे तो हम देख लेते हैं। राइबोसोम जो है वो दो तरह के होते हैं, राइबोसोम कितने तरह के होते हैं, two types of ribosomes are there, ठीक है। एक, एक को बोलते हैं सेवेंटी एस, याद कर लेना यार, डिफिकल्ट है ये, इलेवन ट्वेल्थ का कंसेप्ट है, बट देख लेना। सेवेंटी एस एक राइबोसोम होते हैं, सेवेंटी एस एक को बोलते हैं एटी एस। जो सेवेंटी एस वाले राइबोसोम है ना वो प्रोकैरियोटिक सेल में पाए जाते हैं। प्रोकैरियोटिक मतलब जो प्रिमिटिव सेल थे जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अच्छे से नहीं बनी थी, जिसमें सेल ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट नहीं है मेम्ब्रेन बाउंड वाले, तो प्रोकैरियोटिक्स जो है बेसिकली उनमें पाए जाते हैं कौन से, सेवेंटी एस वाले राइबोसोम, ठीक है। और जो एटी एस वाले हैं वो यूकैरियोटिक में पाए जाते हैं, ठीक है, यूकैरियोटिक में पाए जाते हैं, यूकैरियोटिक में। इनमें फर्क पता है क्या, देखो इसमें क्या है बेसिकली जो हमारे राइबोसोम है ना, इसमें आरएनए और प्रोटीन की रेशो होती है। क्या होती है, आरएनए और प्रोटीन की रेशो होती है। अब इसमें फर्क ये है, इसमें आरएनए और प्रोटीन की रेशो जो है ना वह है फिफ्टी टू थर्टी की, मतलब फिफ्टी आरएनए और थर्टी इसमें प्रोटीन है। और एटी एस में क्या है, सिक्सटी टू फोर्टी, मतलब सिक्सटी यहाँ पर क्या है, सिक्सटी यहाँ पर आरएनए है और फोर्टी यहाँ पर क्या है, प्रोटीन है। बस इतना ही देख लेना। एक में फिफ्टी टू थर्टी है किसकी, आरएनए और प्रोटीन की रेशो, और दूसरे में किसकी है, आरएनए और प्रोटीन की रेशो सिक्सटी टू फोर्टी है। जो हमारे राइबोसोम हो-, होते हैं ना वो बेसिकली किसके बने होते हैं, आरएनए और प्रोटीन के। एक आर आरएनए होता है और एक प्रोटीन, इससे बने होते हैं। ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि राइबोसोम, राइबोसोम प्रोटीन से ही बने हुए हैं यार, तो और प्रोटीन की सिंथेसिस ही करते हैं।
एक आर आर एन ए होता है और एक इसमें क्या होता है, प्रोटीन होता है। इनको protein factory of the cell भी कहते हैं। दो तरह के होते हैं, एक होते हैं सेवेंटी एस, एक होते हैं एटी एस। सेवेंटी एस जो है वो प्रोकैरियोटिक में पाए जाते हैं और एटी एस जो है वो यूकैरियोटिक में पाए जाते हैं। तो ये पॉइंट भी आपने याद रखना है, ठीक है। I hope this question is clear to you. अगर फैट सिंथेसिस की बात करूं, फैट कहां पर बनता है, ठीक है। देखो फैट की जो सिंथेसिस होती है ना, बेसिकली फैट जो बेसिकली फैटी एसिड वगैरह बनता है वो साइटोप्लाज्म में बनता है। दो जगह, एक तो साइटोप्लाज्म में बनता है और दूसरा जो है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। कहाँ पर? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, याद करना है। फोटोसिंथेसिस तो आप सबको पता ही है यार, जो प्लांट सेल में क्लोरोप्लास्ट होते हैं तो उसमें अंदर फोटोसिंथेसिस होती है, उनमें क्लोरोफिल होती है, तो वहां पर क्या बनता है, खाना बनता है। इसलिए हम क्लोरोप्लास्ट को किचन ऑफ द सेल भी कहते हैं, किचन ऑफ द सेल भी कहते हैं। रिस्पायरेशन आपको प्रोसेस को पता ही है, रिस्पायरेशन क्या होता है, ऑक्सीजन आप इन्वायरमेंट से ले रहे हो और अपनी बॉडी से, जो आपकी बॉडी के अंदर क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में जब एनर्जी बनती है ना, उसके साथ क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी बनता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सहेल होना, ये सारा प्रोसेस किसके अंदर आ जाता है, रिस्पायरेशन। ये बाद में जब हम ऑर्गन सिस्टम पढ़ेंगे तो उनमें सारे रिस्पायरेटरी वगैरह सारे कवर कर लेंगे, ठीक है। This is clear. Moving towards next question. <clears throat> देखो नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। Gametes formation take place through which process? कौन से प्रोसेस के थ्रू गैमेट्स बनते हैं? गैमेट्स बनते हैं, ठीक है। गैमेट्स मतलब फॉर एग्जांपल जैसे हमारा हो गया स्पर्म हो गया, ओवा हो गया, हैप्लॉइड जिसे कहते हैं। तो बेसिकली गैमेट्स जो हैं वो किस किस प्रोसेस के थ्रू बनते हैं? मायोसिस के थ्रू बनते हैं, माइटोसिस से बनते हैं या ए माइटोसिस। देखो ये और या फिशन, ये फिशन ए माइटोसिस की टाइप है। ए माइटोसिस की दो मेन टाइप्स आ जाती हैं, जैसे आ गया बाइनरी फिशन आ गया, जैसे मल्टीपल फिशन आ गया। अब पूछा गैमेट कैसे बनते हैं, गैमेट मायोसिस से बनते हैं या माइटोसिस से बनते हैं, ठीक है, या ए माइटोसिस से बनते हैं। तो देखो जो गैमेट फॉर्मेशन होती है ना वो मायोसिस से होती है, ठीक है। मायोसिस और माइटोसिस का आपको फर्क पता होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो अगर एग्जाम में पूछे, ध्यान से सुनो, दो तरह के सेल्स होते हैं, एक होते हैं हमारे गैमेट सेल, मतलब फॉर एग्जांपल जैसे एक होता है रिप्रोडक्टिव सेल, जैसे स्पर्म हो गया ना, मेल का रिप्रोडक्टिव सेल, और फीमेल क्या होता है ओवा, इनको बोलते हैं बेसिकली गैमेट सेल या इनको बोल दो रिप्रोडक्टिव सेल। जो रिप्रोडक्टिव सेल बनते हैं ना वो मेयोसिस से बनते हैं, ये हमेशा याद कर लेना, रिप्रोडक्टिव सेल किससे बनते हैं, मेयोसिस से बनते हैं। और जो बाकी जो स्टेम सेल्स होते हैं, स्टेम सेल्स फॉर एग्जाम्पल जैसे स्किन का सेल हो गया, आपकी आंखों का सेल हो गया, ये सारे आगे स्टेम सेल, ये किससे बनते हैं, माइटोसिस से बनते हैं। क्या बोलते हैं, माइटोसिस से, ठीक है, ये याद रखना। अब होता क्या है माइटोसिस, ये दोनों एक तरह की सेल डिवीजन की टाइप्स है। मैंने आपको बोला ना यार, अभी आपको जब मॉडिफाइड सेल थ्योरी पढ़ाया था यही तो समझाया था, कोई भी सेल है वो किसी पुराने प्री एग्जिस्टिंग सेल की डिवीजन से बनेगा। तो सेल डिवीजन जो है बेसिकली उसी की टाइप है। सेल डिवीजन मायोसिस की फॉर्म में भी हो सकता है, माइटोसिस की फॉर्म में। मायोसिस कहां पर होती है, बेसिकली रिप्रोडक्टिव सेल्स में होती है, और माइटोसिस कहां पर होती है, स्टेम सेल्स में, ठीक है। अब मेयोसिस में होता क्या, देखो मेयोसिस में एक सिंगल सेल जो है ना वो दो बार डिवाइड होता है। पहली बार याद रखना, दो बार जो है, दो बार जो है डिवाइड होता है मायोसिस में एक सेल, और दो बार डिवाइड होने के बाद इधर चार डॉटर सेल बनते हैं, मतलब एक सेल के चार सेल बन जाते हैं, एक सेल के चार सेल बन जाते हैं। अभी एक डायग्राम के थ्रू समझाऊंगा। तो एक सिंगल सेल था वो दो बार टूटा, पहली बार टूटा तो दो बनेंगे, अगली बार टूटा फिर यहां से भी दो बनेंगे, यहां से भी दो बनेंगे, तो टोटल कितने बन गए, एक दो तीन, चार। तो आपने मेयोसिस में ये याद रखना, जब भी किसी में मेयोसिस होती है किसी सेल में तो वो दो बार टूटता है और कितने डॉटर सेल में टूटता है? चार में। जब भी किसी में माइटोसिस होती है ना बेसिकली वो एक ही बार टूटता है, एक ही बार उसमें सिंगल डिवीजन होती है और कितने में टूट जाता है? इसमें दो डॉटर सेल बनते हैं। कितने डॉटर सेल बनते हैं? दो डॉटर सेल बनते हैं। इतना आपको पता पता चल गया। मेयोसिस जो है वो रिप्रोडक्टिव सेल्स में होती है और माइटोसिस जो है बेसिकली वो स्टेम सेल्स में होती है, जैसे स्किन वगैरह की सेल्स में होती है। ये भी आपको समझ आ गया, ठीक है। इनको बोलते हैं रिडक्शनल। क्या मेयोसिस को बोलते हैं रिडक्शनल डिवीजन। क्या बोलते हैं? रिडक्शनल डिवीजन। क्यों बोलते हैं? देखो इसको बोलते हैं रिडक्शनल डिवीजन, इसको बोलते हैं इक्वेशनल डिवीजन। क्या बोलते हैं? इक्वेशन। माइटोसिस को बोलते हैं इक्वेशनल डिवीजन। सर क्यों बोलते हैं? देखो रिडक्शनल डिवीजन इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर क्रोमोसोम्स का नंबर रिड्यूस हो जाता है, क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है। अभी बताऊंगा डायग्राम में, फॉर एग्जाम्पल 46 था ना, तो जो डॉटर सेल होगा उसके क्रोमोसोम ट्वेंटी थर्ड, 23 हो जाएंगे। तो माइटोसिस में ऐसा नहीं होता, माइटोसिस में नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो है वो सेम रहते हैं, तो सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम रहते हैं, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं? इक्वेशनल डिवीजन। और मेयोसिस को क्या बोलते हैं? रिडक्शनल डिवीजन, ठीक है, दिस इज क्लियर। और यहां पर किसकी फॉर्मेशन होती है? हैप्लॉइड की फॉर्मेशन होती है। हैप्लॉइड मतलब 23 क्रोमोसोम। तो यहाँ पर क्या होती है? डिप्लॉइड की फॉर्मेशन होती है। यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन होती है? डिप्लॉइड की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। और एक और चीज याद रखना, माइटोसिस सभी ऑर्गेनिज्म में होती है एक्सेप्ट, एक्सेप्शन याद कर लो वायरसेस। तो वायरसेस में माइटोसिस, तो वायरसेस के एक्सेप्शन में ही आते हैं मैक्सिमम केसेस में, जैसे वो सेलुलर नहीं है, इनमें माइटोसिस नहीं होती, ये पॉइंट आपको याद रखना, ठीक है। अभी तक हमने क्या देखा? देखा हमने देखा कि मेयोसिस और माइटोसिस एक तरह की सेल की डिवीजन है। ध्यान से सुनो, मेयोसिस और माइटोसिस एक तरह की सेल की डिवीजन है। मेयोसिस में क्या होता है, बेसिकली जो रिप्रोडक्टिव सेल होते हैं उनकी डिवीजन होती है थ्रू मेयोसिस, और जो बाकी स्टेम सेल्स होते हैं उनकी होती है माइटोसिस। मेयोसिस में क्या होता है, एक सेल जो है वो दो बार टूटता है, ठीक है, दो बार टूटता है और एट द एंड चार डॉटर सेल बनते हैं। बट माइटोसिस में एक सेल एक ही बार टूटता है और दो डॉटर सेल बनते हैं। यहाँ पर माइटोसिस में क्या होता है, क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है, हैप्लॉइड बनते हैं, और वहां पर माइटोसिस में क्या होता है, क्रोमोसोम का नंबर सेम रहता है। देखो ना यार, अगर आपका स्किन का सेल बन रहा है तो उसमें क्रोमोसोम का नंबर और उसकी क्वालिटी सेम रहना बहुत जरूरी है। तो इसलिए क्या होता है बेसिकली माइटोसिस में अगर हम देखें तो वहां पर डिप्लॉइड की फॉर्मेशन होती है, ना कि हैप्लॉइड की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। अब यहाँ पर एक डायग्राम से समझ, देखो फॉर एग्जांपल मेयोसिस में क्या होता है, एक आपके पास डिप्लॉइड था, मतलब 46 क्रोमोसोम का डिप्लॉइड था, ये पहली बार टूटा तो ये ऐसे दो सेल बने, ठीक है। अब ये फर्दर टूटेगा, यहाँ से भी दो बनेंगे तो यहाँ से भी दो बनेंगे, मतलब इसमें ट्वेंटी थर्ड क्रोमोसोम होंगे, इसमें भी ये भी आगे टूटेगा तो इसमें भी 23 होंगे, ठीक है, 23, 23, 23। देखो अब क्या हो रहा है, एक सेल जो है वो दो बार टूटा है, एक बार पहली मेयोसिस वन, मेयोसिस टू, दो बार टूट रहे हैं ना, इसलिए इसको मेयोसिस बोलते हैं। और दूसरी बात, इसमें क्या बन रहे हैं, हैप्लॉइड बने 23, 23 क्रोमोसोम, और कितने डॉटर सेल बन रहे हैं, चार बन रहे हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं मेयोसिस, ये रिप्रोडक्शन में होती है, ठीक है। और माइटोसिस में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल ये 46 है ना क्रोमोसोम, इसमें क्रोमोसोम, क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो गया ना, यहाँ पे 46 था, यहाँ पे 23 हो गया। और माइटोसिस में क्या होता है, देखो यहाँ पे डिप्लॉइड था 46 वाला, ये टूटा 46 में ही टूटा और 46 में ही टूटा, मतलब दो बन गए, एक ही बार डिवीजन हुआ और क्रोमोसोम का नंबर सेम रहा, इसको बोलते हैं माइटोसिस। दोनों डिप्लॉइड ही बने, मतलब 46 क्रोमोसोम वाले सेल ही बने, ठीक है।
This is clear. Mitosis और मेयोसिस आपको समझ आ गया, ठीक है। अब ऑप्शन में एक और चीज थी यार, ऑप्शन में एक और चीज थी ए माइटोसिस। ए माइटोसिस क्या होता है, देखो ए माइटोसिस क्या होता है वो भी ध्यान से समझ लेते हैं। ए माइटोसिस क्या होता है, जहां पर माइटोसिस नहीं हो रही है। ए माइटोसिस मतलब कोई भी वहां पर माइटोसिस नहीं हो रही है, इसको बोलते हैं ए माइटोसिस। यहाँ पर क्या होता है बेसिकली एक सेल जो है ना वो दो डॉटर सेल बना देगा, दो से ज्यादा भी बना सकता है, दो डॉटर सेल बना सकता है, बट माइटोसिस यहाँ पर नहीं होती है। तो फिर कैसे टूटता है अगर माइटोसिस नहीं होती है, अगर हमारा जो हैप्लाइड डिप्लॉइड है वो नहीं टूट रहा है, तो बेसिकली सेल डिवीजन इस केस में ए माइटोसिस में किस सिंपल होता है। देखो फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास एक सेल है, ये उसका न्यूक्लियस है, इसमें दो प्रोसेस होते हैं। पहला क्या होता है, ये न्यूक्लियस टूटता है। जब न्यूक्लियस, न्यूक्लियस को बोलते हैं कैरियो, तो कैरियो न्यूक्लियस को बोलते हैं, इसलिए जब न्यूक्लियस टूटता है उसको बोलते हैं कैरियोकाइनेसिस। क्या बोलते हैं, कैरियोकाइनेसिस। तो पहले पार्ट में आपका क्या टूटता है, आपका न्यूक्लियस टूटता है, मतलब न्यूक्लियस जो है ये एक देखो एक पार्ट में टूट गया, ये दूसरे पार्ट में, तो न्यूक्लियस यहाँ पर टूट जाता है, ठीक है। अगले स्टेप में क्या होता है, आपका साइटोप्लाज्म टूट जाता है। क्या टूट जाता है, साइटोप्लाज्म, इसको बोलते हैं साइटोकाइनेसिस। तो क्या इस प्रोसेस को बोलते हैं साइटो, मतलब पहले हमारा क्या टूटा था, पहले हमारा सिर्फ न्यूक्लियस टूटा, अब क्या हमारा साइटोप्लाज्म भी टूट गया। अब न्यूक्लियस भी अलग, साइटोप्लाज्म भी अलग, तो हमारे दो डॉटर सेल बन जाते हैं, एक ये, एक ये, इसका अपना न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म, इसका अपना न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म। इस प्रोसेस को बोलते हैं ए माइटोसिस। जैसे आपने सुना हुआ है ना, जैसे ये बाइनरी फिशन है, मल्टीपल फिशंस हैं आपके, ठीक है, ये सारे किसकी टाइप्स आ रहे हैं, ए माइटोसिस। मतलब यहाँ पर माइटोसिस नहीं होती है, यहाँ पर डिप्लॉइड हैप्लॉइड का टूटना नहीं होता है। यहाँ पर क्या होता है बेसिकली एक सेल जो है उसमें पहले उसका न्यूक्लियस टूटता है जिसको बोलते हैं कैरियोकाइनेसिस। मतलब ये मेनली प्रोकैरियोटिक्स वगैरह में होता है। हम जो मेन ऑर्गेनिजम्स हैं, ह्यूमन बींग्स जो हैं, जो वेल डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म है, वहां पर तो माइटोसिस मेयोसिस ही होते हैं। रिप्रोडक्शन वाले सेल्स में मेयोसिस, अदरवाइज दूसरे सेल में माइटोसिस होती है, ठीक है। तो बेसिकली बाइनरी फिशन में क्या होता है, बाइनरी फिशन में अभी एक डायग्राम के थ्रू समझा देता हूँ। देखो बाइनरी फिशन में ये देखो, ये आपकी बाइनरी फिशन अमीबा में हो रही है, ये आपका न्यूक्लियस था, ये आपका साइटोप्लाज्म। देखो पहले क्या हुआ, ये न्यूक्लियस दो पार्ट में टूटा, टूटा है न्यूक्लियस दो पार्ट में, इसको बोलते हैं क्या, कैरियोकाइनेसिस। आगे देखो आपका साइटोप्लाज्म दो पार्ट में टूट गया, तो दो सेल आपके बन गए, हर दोनों सेल का अपना न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म है, यहाँ पर भी अपना न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म है। इसको बोलते हैं कैरियोकाइनेसिस, इसको बोलते हैं साइटोकाइनेसिस। पूरे प्रोसेस को बोलते हैं बाइनरी फिशन, ठीक है। जब दो में टूट जाता है, अमीबा दो में टूटता है, that is known as binary fission. अब जैसे एक मल्टीपल फिशन होता है, एग्जाम में पूछेगा प्लास्मोडियम में क्या होता है, मल्टीपल फिशन। इसमें क्या होता है, देखो ये न्यूक्लियस है, साइटोप्लाज्म है, सेल है। अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर अंदर बहुत ज्यादा न्यूक्लियस बन गए, देखो बहुत सारे न्यूक्लियस बन गए, बहुत ज्यादा साइटोप्लाज्म बन गए, और बाद में ये खुलेगा तो सारे डॉटर सेल रिलीज होंगे। मतलब वहां पर दो बने थे इसलिए इसको बोलते हैं बाइनरी फिशन, और यहाँ पर मल्टीपल बहुत ज्यादा बने इसलिए इनको बोलते हैं मल्टीपल फिशन। जस्ट इतना इनमें डिफरेंस है, कोई ज्यादा फर्क नहीं है। एक में दो बनते हैं that is known as binary fission, एक में मल्टीपल। और हर केस में क्या हो रहा है, न्यूक्लियस टूट रहा है जिसको बोलेंगे कैरियोकाइनेसिस, फिर साइटोप्लाज्म टूट रहा है, मतलब डिफरेंट सेल्स बनते जा रहे हैं। तो वहां पर दो ही बने थे, यहाँ पे बहुत ज्यादा बन जाते हैं, बाद में ये खुल जाता है, फट जाता है और यहाँ से सारे निकल जाते हैं। तो इतने ज्यादा ऑर्गेनिज्म जो हमारे पास प्रोड्यूस होते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं amitosis. Clear, this is it for today. एक और क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ, इस टॉपिक को कंप्लीट करते हैं। देखो मैं ज्यादा आप पे बर्डन नहीं डालूंगा, मैंने आपको बोला था ना कि ये सीरीज चलेगी, बट ये सीरीज जब कंप्लीट हो जाएगी ना तो आप जहां बाकी भी पढ़ रहे होंगे, आप डिफरेंट प्लेसेस से, चाहे बुक से पढ़ रहे हैं या कहीं और से पढ़ रहे हो, आपको पता चलेगा आपने कितना कवर कर लिया। पीवाईक्यूज भी कवर हो गए, उसके बाद कंसेप्ट भी बन गया और बहुत सारी चीजें आपको कवर हो जाएंगी। इसलिए मेरे साथ कंसंट्रेशन से पढ़ना और इसके नोट्स बना लेना, एट the end यही काम आएंगे। नेक्स्ट देखो, which of the following cell does not contain a cell wall. इनमें से कौन सा सेल है जिसकी सेल वॉल नहीं होती है, जिसकी सेल वॉल नहीं होती है, ठीक है। इसका क्या ऑप्शन क्या है आपके, प्लांट सेल में सेल वॉल नहीं होती है, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होती, ये वापस एनिमल सेल डाल दिया यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर फंजाई जो है उसमें इसकी जगह बैक्टीरिया कर लो यार, इसकी जगह बैक्टीरिया कर लो, ठीक है। तो इनमें से कौन सी जिसमें सेल वॉल नहीं होता है, मैंने आपको बताया यार एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होती है, प्लांट सेल में भी होती है, फंजाई में भी होता है, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होती है, ये पॉइंट आपको याद रहे। देखो अब होता क्या, आपने जस्ट एक दो चीजें यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। एनिमल सेल में सबसे बाहर क्या होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जिसे कहते हैं, इसके बाहर सेल मेम्ब्रेन नहीं होती है, ये याद रखना। Cell membrane sorry plasma membrane को सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। तो एनिमल सेल में सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, बट सेल वॉल नहीं होता। सेल वॉल हार्ड होती है, प्लांट्स को प्रोटेक्ट करती है। प्लांट सेल में सेल वॉल होती है, बैक्टीरिया में भी सेल वॉल होती है, फंजाई में भी सेल वॉल होती है। अब एग्जाम में क्वेश्चन पता है क्या पूछता है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है यार पागल बनाने के लिए, पूछता है कि जो सेल वॉल है प्लांट की वो किससे बनी होती है। तो जो सेल वॉल है प्लांट की वो किससे बनी होती है, एग्जाम में पूछता है, तो याद रखना वो सेलुलोज से बनी होती है। किससे बनी होती है, सेलुलोज प्लस पेक्टिन से बनी होती है, सेलुलोज प्लस पेक्टिन से बनी होती है, एग्जाम में पूछता है, ठीक है। और पूछेगा जो फंजाई है ना उसकी सेल वॉल किससे बनी होती है, फंजाई की सेल वॉल चिटिन से बनी होती है। किससे बनी होती है, चिटिन या काइटिन जिसे कहते हैं, इससे बनी होती है, ठीक है। अब पूछेगा बैक्टीरिया की सेल वॉल किससे बनी होती है, तो बैक्टीरिया की सेल वॉल जो है ना वो दो चीजों से बनी होती है। किससे बनी होती है, बैक्टीरिया की सेल वॉल। देखो बैक्टीरिया की सेल वॉल जो है वो दो चीजों से बनी होती है। किन दो चीजों से बनी होती है, एक तो बनी होती है नैम से, ठीक है, एक तो बनी होती है नैम से, एक तो बनी होती है, ये नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट नहीं है, एक है नैम और दूसरा है नैग, इन दोनों से बनी होती है। नैम की फुल फॉर्म होती है एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड, क्या नाम है इसका, एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड, इससे बनी होती है बेसिकली, इस नैम है इससे बनी होती है, और नैग से बनी होती है, नैग है एन एसिटाइल, ये दोनों में है एन एसिटाइल, और इसका आगे है ग्लूकोसेमाइन, ग्लूकोसेमाइन से बनी होती है, ठीक है। तो इन दोनों से क्या कौन सी बनी होती है, बैक्टीरिया की सेल वॉल। तो एनिमल सेल की सेल वॉल नहीं होती है, एनिमल सेल में बाहर प्लाज्मा मेम्ब्रेन जिसको हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं, बट प्लांट सेल में हो गया सेल वॉल होती है, सेलुलोज पेक्टिन की बनी, फंजाई की होती है, चिटिन की बनी और बैक्टीरिया की नैम या नैग की बनी होती है। This is all about your cell wall, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ तक क्वेश्चन कवर हो गया। अब उसके बाद एक और जो है आपका, कल ये मैं कल पढ़ाऊंगा क्योंकि ये क्वाशियोरकोर डिसीज जो है ना ये किसकी वजह से होती है और यहाँ पर सारी जो भी है ना किसकी डेफिशिएंसी क्या होती है वो बता दूंगा। बट आपको मैं एक चीज रिकमेंड करूंगा, अभी इस वीडियो को कंप्लीट दो मिनट मेरी बात सुन लो, इस वीडियो के साथ साथ आप मेरे चैनल पर सर्च करना विटामिन्स वाली वीडियो, विटामिन वाली वीडियो जो है आप साथ साथ कवर कर लो, क्योंकि विटामिन की डेफिशिएंसी कल वाले क्वेश्चन में यूज होगी, ठीक है। तो विटामिन वाली आप अभी वीडियो कवर कर लो, मैं वापस नहीं पढ़ाऊंगा विटामिन, मैंने अच्छी जो मैंने अब ऑलरेडी साइंस पढ़ाई है वापस नहीं पढ़ाऊंगा। साइंस वाली प्लेलिस्ट में जाओ, बायोकेमिस्ट्री और फिजिक्स के रिलेटेड जो भी लेक्चर है साथ साथ लगाते चलो, बाकी ये लेक्चर आएंगे। सेकंड थिंग इज दैट अगर आपको हमारा इनिशिएटिव पसंद आ रहा है, अगर आपको लग रहा है इस तरह से पढ़ाना, तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताना। कोई और दिक्कत आ रही है तो वो भी कमेंट करो, प्लस इसको शेयर करो टुवर्ड्स योर फ्रेंड। और वीडियोस को सिंसियरिटी से देखोगे तभी सीरीज कंटिन्यू होगी, अदरवाइज नहीं होगी। देखो मेरे को भी बर्डन है, junior assistant की भी क्लासेस चल रही हैं, पटवारी की भी चल रही हैं, ये भी है। तो अगर आप सिंसियरिटी से इस सीरीज को फॉलो करें, एक बार मैंने पहले भी स्टार्ट करी थी बट इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया, तो अगर आप अच्छे से रिस्पॉन्स करोगे तो मैं भी अच्छे से पढ़ाऊंगा, ठीक है, विद सिंसियरिटी, ठीक है। This is for today. और टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना है, पीडीएफ वगैरह हम वहीं पर शेयर करते हैं। और अगर आपको इनिशिएटिव पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना एंड शेयर भी कर देना towards other. This is it for today, thank you so much for watching.